कि हम चर्चा कर रहे हैं इस रिंखला में हम G एल्फबेट के जो भजन है उस पर चर्चा बढ़ा रहे हैं तो गुरुदेव दया में इस भजन के उपर चर्चा हम कर रहे थे इसके आगे पढ़ रहे हैं कृष्ण दास्या भूली मयारे भजिनू आपना स्वरूपा कभुना चिन्तिनू कि रूप भावी मुढमना माया तेया क्रिष्ट है कि रूप भावी मुढमना माया तेया क्रिष्ट हैया गुरुदेव दया माया कह रहे हैं कि जीव का स्वरूप तो भगवान के दास के रूप में मुझे चमा की जीगाई यह नेटवर्क यहां पर नहीं आ रहा है इस हुज़े से मैं कम हैं यहां पर नेटवर्क जो मैं वीडियो नहीं आउन कर पा रहा हूं पर यह बहुत ही सुन्दर भजन है क्रिश्न दास्या भोली भगवान की दास्ता को भूल करके हैं हम भगवान के आंच हैं भगवान के दास्ता मायारे भजिन माया का भजन माया की सेवा कर कितने सारे मैनेजर्स की सेवा करते करते फिर भी मैनेजर पसंद नहीं होता इसमें यह प्रॉब्लम है देखो जरा तुम्हारे इसमें बग आ गया है फिर कभी किसी MLA की सेवा करते हैं किसी MP की सेवा करते हैं बहुत सारे लोगों की सेवा करना चाहते हैं सब की सेवा करके फिर कोई मान लो परिवार में बहुत पैसे वाला व्यक्ति है तो उसकी सेवा करनी पड़ती है कृष्ण दास्य भूली मायारे भजिनों भजन मतलब सेवा करने तो कृष्ण की दास्ता को भूल करके माया का भजन करते हैं कई बार लोगों को यह लगता है कि क्रिश्ण की सेवा में कितना देखो सुबह जल्दी उठो आरती की प्लेट लगाओ अगर बती लगाओ कितना काम रहता है बहुत काम बढ़ गया है बहुत सारी सेवाएं बढ़ गई है प्रभुजी तो फिर क्या करो फिर क्या करें लक्ष्मी माता जी आपका बार बार अन्म्यूट हो रहा है लक्ष्मी माता जी इस तो अधिक है तो हमारी ध्यान से श्रवन किजेगा कितने सहज रूप से माया की सेवा करने में खूब सेवा करनी पड़ती है और कोई मैनेजर होगा उसकी सेवा करनी पड़ेगी नहीं होगा तो माया के अलग-अलग अवियावों की सेवा करने में अपनी जो समाज है उसकी भी सेवा कर लेंगे सब कुछ कर लेंगे लेकिन के दास्ता को भूल करके जब हम किसी और की सेवा करते हैं वो एक दिन हम को छोड़ के चला जाता है तो कि उसकी मृत्त आएगी ही लक्ष्मी माताजी आपका अन्म्यूट हो रहा है बिटा आप आप लक्ष्मी माताजी आप थोड़ा देखे इसको हरे कृष्णा प्रभी देन करने में कोई संकोष नहीं होता और बहुत गर उसे बताते भी है कि प्रभुजी मुझे न अपनी कंपनी में मुझे क्या पोस्ट मिली है मुझे special graduate trainee की पोस्ट मिली तो अच्छा तो अब आपको काम नहीं करना पड़ेगा क्या नहीं अब तो ज़्यादा काम करना पड़ेगा इसलिए तो ये पोस्ट में लिए अच्छा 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 तो आप इतना खुश क्यों हो बस तो यही खुशी है कंपनी वाले भी जानते हैं कि कैसे बेखूब बनाना है वो भी special कुछ treatment दे देते हैं चीफ चीफ कुछ ऐसे मान लों की चीफ डी sterilization of officer of conglomeration of threats इस तरह का नाम दे रहे हैं तो आपका वाइटल हो जाएगा कि सीटी ओ एफ टी और कोई पुचेगा तो आप क्या है आप मैं सी टी ओ एफ पी हूँ यहां पर और एक्च्छिविए इसका मतलब क्या है यह जो मैंने बूला इसका मतलब क्या है इसका मतलब है धो भी कपड़े धोने वाला चीफ स्टेरिलाइजेशन ऑफिसर ओफ कॉंगलिमरेशन ऑफ थ्रेट्स मतलब कपड़े भागों से बनता है न कपड़ा तो उस कपड़े को साफ करने वाला मुख्य व्यक्ति मतलब धोबी लेकिन ऐसे ही कोई पोस्ट बना देते हैं हम समझते हैं ठीक है मैं हूं में व्यक्त हैं रफिर हम रेडी होजाते हैं हमाया हमको अपना दास बनाके रख्यों मया के दास हैं हम लेकिन हम इसमें कितना गर्व मैं कमपनी ने जर्मनी बहँभ जाय psychology घूमने के लिए बता रहा हूं मैं सारा खरचां सारा खर्चां कमपनी दे रही है ठीसा आरे इतना गर्व मत कर उसका मेहनत कर रहा है आपने भाई अगर हो सकता है अभी नहीं कर रहे हैं एल केजी से लेकर कि क्या कर रहे थे ये ल केजी यू केजी वन टू कितनी बोतले खुआ हैं कितनी बैग ही खो गया कितना चीज करने के बाद अब जब इंजिनियर बने तो कमपनी ने 20 साल में 10 साल म हम जर्मनी में अरे माया के दास है भाई माया अपने नए नए नाम दे करके व्यक्ति को बेवकूल बनाती है व्यक्ति सोचता है कि हाँ मैं मैंने देखा जिन लड़कों की शादी नहीं होती वो लोग लिंग्डिन पर प्रोफाइल बना लेते एक मान लोग खरीद लेंगे एक गाड़ी खरीद लेंगे न कोई कार खरीद लेंगे उसके बाद लिंग्डिन पर लिखेंगे CEO CEO एड लाइट मोटर वहकिल्स नहीं कुछ ऐसा नाम देंगे न उसका कि ग्लोबल ग्लोबल ऑफिसर ऐसा कुछ नाम देंगे ग्लोबल ऑफिसर ऑफ लक्षमी ट्रांसपोर्ट्स प्राइविट लिमिटेट और है कितना एक ही कार है या एक कार है उस कार को यही चलाते है यही ड्राइवर है लेकिन अब नाम लिखने के लिए लिख दिया स्पेशल ग्लोबल ऑफिसर तो ऐसे बेवकूब बनाते हैं यह लोग है मैं जब कंपनी में इन्फोसिस में जॉब करता था तो स्टार्टिंग में मैं सारे ट्रेनी ग्रूप का लीडर मुझे बना गया है इस्पेशल ग्रैजुएट ट्रेनी इसको बोलते हैं जितने भी ट्रेनीज हैं मैंने सोचा कि इसमें क्या सैलरी बढ़ेगी तो बोलते हैं सैलरी नहीं बढ़ेगी इसमें आपको बहुत सारे पढ़ाई और ट्रेनिंग के अलावा और भी जो काम कंपनी वालों को करना चाह City अच्छा तो यह एक्स्ट्रा है मेरे लिए तो यह हमें क्या करना लिए तो यह ने तो माया दासी मिरात बनने में कितना व्यक्ति खूब बताता है मम ही पापा भी बताते हैं मेरा बेटा Alek Alek एक बेटा मेरा यूएस में अभी सर्व कर रहा है, टकसास में एक आईटी कंपनी में जाब कर रहा है, और एक बेटा हमारा यहां पर घर में हमारी सेवा वगरा करता है, यही बिचारा नालायक निकला, कुछ बेचारा कर नहीं पाया, तो अब यह बेचारा हमारी सेवा ही कर पाता है, और हमारा जो भी दिन भर सेवा ही कर पाता है, बेचारा यह सबसे नालायक यहां। ऐसे कौन बोलते हैं ममी पापा बोलते हैं और बहुत गर्व का महसूस मैंने देखा बहुत गर्व महसूस करते हैं बोलेंगे कि हमारा बेटा एक बेटा तो हमारा अमेरिका में है हमें भी ले गिया था दो दिन के लिए हम भी गहते हैं अमेरिका बहुत अच्छा लगा हमें हमें एक बात है, साफ सफाई बहुत है अमेरिका में, तो ये माया के दास, जो माया अपना नौकर बना करके रखी है, उसको कितना गर्व से कोई व्यक्ति कहता है, कि मैं ये पोजिशन आ गई, मेरी अब तो मैं बहुत बड़ा व्यक्ति बन गया हूँ, और जब कोई व्यक्ति भक्त बन जाता है, तो कहते हैं, ए तो वही सकान में अपना माला वाला करते हैं, कोई इनका चारी क्या करते हैं, देखिए हमारी एक बेटी है, उसकी जाब लगी है, वो तो सौथ अफरीका में रहती है, एक बेटी वहाँ पर रहती है, उसकी यहाँ पर जाब है, और एक बेटी हमारी बस क्रिशन भक्त है, शादी हो गई है, अपने घर में क्रिशन प्रसाद क्रिशन को भोग लगाती है ब्रसाइब बड़िवार को खिलाती है प्रचार करने जाती है बुख डिश्यूपशन करती है यह सब गरती बिचारी नालायक है बागी सब हमारे जो बेटियां है वो तो deeply foreign में जो रह रहे जिए अब उनको living relationship का चला हुआ है अब वो living relationship में रह रह ही तोड़े tapi तो इनके साथ live-in में रह लिया फिर उनके साथ रह लिया फिर कुछ दिन राए है फिर उसके बाद उनको लगता है कि शादी मैं करूं क्यों करूं मैं नहीं करूंगी शादी बच्चे पैदा करना उनको अच्छा नहीं लगता क्योंकि उससे time waste होता है माया देखे कितनी प्रभावशाली है जीव भगवान का अंच है लेकिन उसको चिंता ये हो गई है कैरियर में मुझे ग्रोव करना है माया ने बनाया ये कैरियर जडविद्याजत मायारवईभाव तुमार भजने बाधाओ मुह जन्मिया अनित्य संसारे जीव को कराये गाधाओ जीव को गधा बना देता है लेकिन व्यक्ति मोहित हो जाता है मैं मैं तो सीनियर इंट्रेक्शन डिजाइनर हूँ या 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 और बड़े गधे हो तुम अच्छा ओक्या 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 अरे ये बात सही है कि हमको भी नौकरी करनी पड़ती है ये बात चीक है लेकिन कृष्ण भक्ति से गर्वित होना चाहिए ये तो भगवान की सेवा में लग जाए वो ज्यादा महत्यपूर्ण है ये अगर नौकरी हम कर रहे हैं या जो भी हम कर रहे है वो अगर भगवान की सेवा में लग जाए तो तो हमारे लिए वो महत्यपूर्ण है Otherwise अगर भगवान की सेवा में नहीं लगए तो क्या है एक तरह से धोखाई है तो इसी सिध्धांत को आज यहां पर कह रहे हैं कि इस भजन में क्या करें कृष्ण दास्या भूली में कृष्ण के दास है हम सोचो हम भगवान के दासत्यों को छोड़के एक्स भगवान के जो सर्वेंट है परसनल असिटेंट ऑफ कृष्णा हिंसेल उसको छोड़कर के हम इस दुनिया में आ जाते हैं और MP और MLA की हम बहुत सारा बटरिंग करते हैं सर आईए सर बैठिये सर अरे सर बैठिये सर अब माया की सेवा में लग जाए है और कोई संकोच भी नहीं कर रहे है कृष्ण की सेवा में तो ठीक है पर माया की सेवा में कोई संकोच नहीं है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात जिसको ये कपड़ा बाहर का दे दिया गया है और उस बाहर के कपड़े को देख करके व्यक्ति बहुत आइडिन्टिफाई करते हैं मैं कितनी सुन्दर एक बागेश और बाबा का वीडियो आया था एक बिटिया थी वो बोल रहे थी मैं इतनी सुन्दर हूँ मैं क्या करो तो बागेश और बाबा बोलते है भजन करमास्त जवानी में बुढ़ापा किसने देखा है ये बात सही है बुढ़ापे में क्या होता है अभी तो हम सुचते हैं कि नहीं ये हमारे लड़कियों लड़कों को आपस में इस अप्रेम प्रसंख का दिन है नहीं भाक्ती करने का दिन है क्यों क्योंकि जब बुढ़े हो जाएं कहां सेवा करें गुटने पकड़ लेंगे सर में दर्द है कमर में दर्द है पीठ में दर्द है सब जगा दर्द हो रहा है क्या भगवान की सेवा करेंगे तो कृष्ण दास से को भूल करके अपना स्वरूप को ध्यान दीजिए ये जो बाहर का कपड़ा है एक दिन जला दिया जाएगा हम ये शरीर नहीं है ये तो बाहर का एक ड्रेस है जो कि हमको मिला है इसकी सुंदर्ता बजसूर्ती पर जादा सोचना नहीं चाहिए इसके उपर बहुत काम नहीं करना चाहिए ये तो बस काम चलाने के लिए है जितना कम से कम में इसको चला दिया जाए उतना ठीक है ये शरीर तुम्हारा नहीं है ये तो एक दिन छूट जाएगा हम तो भगवान के अंश है हम तो आत्मा है अब इस मूढ मन को कैसे समझ में आएगा भगतों का संग करेगा भगतों लोग बार-बार बताएंगे कि त्यान पुरवक जब करके भगवान की लेक्चर सुन करके भगवान की बारे में पढ़ करके शिल प्रभबात की पुस्तवें पढ़ करके हमें ये वास्तविक विश्वास होगा कि ये जो बाहर का चमड़ा है ये कुछ दिन के लिए है ये कुछ दिन चमकता रहता है जैसे यह ली हैं किस थियुजिक हैं और समय के बाद सब ज्रुप सफेड हो जाते हैं यहलग बात है आज का लोग एक एचार है बहुत अपने जमाने में बहुत सुन्दर होते थे तो उन्होंने स्विच करके हमारे वहां पर जॉइन किया तो फिर बहुत एज जब हो गई थी तो मेरे से उनका डिस्कुशन होता था तो उन्होंने बताये कि जब मैं यंग थी तो मैं बहुत सुन्दर थी पर अब देखो ये शरीर मेरा कैसे बाहर से अभी भी वो क्या करती है कुछ मेकप वेकप करके हेर डाई कर लेती है और कुछ फेस लिफ्ट करवाया है पता नहीं क्या क्या हो सब होता है कहती है मैं बाहर से कितना भी कर लूँ लेकिन अंदर से मुझे बहुत दर्द रहती है पेट हमेशा गड़वर रहता है गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम है और यहां पर यह रहता है मतलब सारा बता रही थी कि अंदर से मैं स्वस्थ नहीं हूं बाहर से कितना पेंट कर लेंग कि रूप भावी मोड हमना मायाते आकरिश्ट होयी फिर भी माया से आकर्षण के करण हम इतने मूड हो गए हैं कि माया से आकर्षण की करण इस्षी शरीर को अपना मान बैठे और ये शरीर जो इसको स्वस्थ रखना है पर इसको जादा नहीं देना है कम से कम इसको दे करके जादा से जादा इसका इस्तेमाल करना है जादा नहीं देना यह नहीं सुचना है मैं ने बहुत काजू खिला दिया इस शरीर को अब यह शायद बहुत ताकत हो जाएगी तो यह 50 किलो की बोरियां गेंद के जैसे खेलने लगेगा अना ऐसा नहीं होगा इसलिए इस बात को समझना चाहिए ठीक है तो अभी हमें इसको सवासार बजगे हैं मारे पास दो-तिन मिनट और है यदि आपके मन में कोई प्रश्ण है तो आप पोच सकते हैं आज हमने इस बात पर चर्चा किया कि बार-बार इस बात को सोचना ठीचर की सेवा कर रहें कभी मैनेजर की सेवा कर रहें कभी सीनियर मैनेजर हो गया इस सबकी सेवा करनी पड़े हैं कई बार लोग को सर ऐसे व्यक्ति को भी सर बुलाना पड़ रहा है जो सुबह से शाम तक धारू पीता है वो जो भक्त की सेवा हम कर रहे थे वो कभी धारू तो नहीं पीता था कृष्ण का नाम लेता था उनकी सेवा करने से आपको भी सुकरती मिल रही अब जाओ अब कंपनी में जो सेवा करो गया वो कोई भक तो थोड़ी होगा वो तो सामाने वेक्ती हैं उसकी सेवा करनी पड़ रही है तो बुले ये सर वो आँखे दिखा रहा है हाँ सर आप कुछ कह रहे थे आप कुछ नहीं नहीं वो तो मेरी आँखें ऐसे ही गूम गई करने को जब रेड़ी हो तो किसी कृष्ण भाक्त का क्यों नहीं करते हो कम से कम भगवत कृपा तो मिलेगी इतना रिक्वेस्ट इतना कुछ करने को तयार है लेकिन भाक्तों से भगवान से विनम्र होने में कोई रुची नहीं चीक है तो अभी मैं सबके हाथ नीचे कर रहा हूं एक बार किसी के मन में कोई प्रश्णी तो नहीं है एनी क्वेश्चिन्स किरन माता जी यस मैं अरे कैसना प्रभु जी डंडवत प्रवजी जो चैंटिंग प्रभु जिसमें राधा माधां राधा माधव आते हैं प्रभु जी तो वो प्रभु जी यूट्यूब पलो लोड हो सकती है हां हां वो है यूटूब पे प्रभुजी वो दो तो मेरे पास पहले से हैं प्रभुजी वो वाली नहीं है जिसमें रादा मादा आके चले जाते हैं भगवान के सीन बदलते रहते हैं हम लोगों को सब को बताई थी ना कि ऐसे चेंटिंग करनी चाहिए तो प्रभुजी मेरे मन में यह आ रहे हैं अगर मुझे मिल जाती तो मैं लोड कर लेती प्रभुजी घर में वाइफाई है ने इतना नेट है निके डेवर डेड़ जी वी के वर रहता तो खतम हो जाता है हाँ नहीं मैं आपको बेज़ दूगा बेज़ दूगा मैं आपको बेज़ दूगा हरे क्रिष्ण प्रभुजी दन्वत प्रेनाम चीख है तो अभी हम इसको यहीं पर क्लोज करते हैं आज हमने इस तथ्य पर चर्चा किया कि हम यह शरीर नहीं है और माया की सेवा करने को बहुत महान न समझ करके प्रिष्ण की सेवा जो है उसको महान समझना चाहिए यह तो आजीविका का साधन अलग-अलग लोगों का अलग-अलग होता है इसको बहुत स्रेष्ट है नहीं समझना चाहिए इससे अपने को बड़ा नहीं समझना चाहिए चीक है? हरे किष्ट्र चीक है, मैं सब भक्तो को अन्म्यूट कर좌 और फिर इस विद्यम को ख्लोस करो हरे किष्ट्र शेला प्रहपाद की जास्ट अब रहे किष्टा अब रभुजी देंदयक पना प्रवजी दर्वा प्रणाव